आज हम लोग चैप्टर सेवन का एक नया टॉपिक Algorithm पढ़ेंगे। मैं आपको बताना चाहता हूं कि Algorithm है क्या। अगर आप जानना चाहें Algorithm है क्या, तो जो प्रोग्रामर होते हैं वो प्रोग्राम बनाने के पहले अपने प्रोग्राम को स्टेप बाय स्टेप लिखते हैं। ठीक है, क्या करते हैं? अपने प्रोग्राम को स्टेप बाय स्टेप लिखते हैं और सिंपल इंग्लिश में या अपनी भाषा में लिखते हैं, वही Algorithm. यानी Algorithm है क्या? Algorithm प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक तरीका और एक मेथड है। आइए हम इसको डिटेल में समझते हैं कि Algorithm है क्या। तो जैसा मैंने आपको बताया कि Algorithm क्या है, प्रोग्रामर लोग अपनी समस्या लेते हैं और उस समस्याओं को स्टेप बाय स्टेप लिखते हैं। देखिए वही बात यहाँ बताई गई है कि Algorithm क्या है कि समस्या को हल करने की एक प्रक्रिया है, प्रोसेस है अथवा सूत्र है। हाँ, फार्मूला भी आप बोल सकते हैं, क्योंकि भाई उसके मदद से वो प्रोग्राम को सॉल्व करेंगे, इसलिए आप फार्मूला भी बोल सकते हैं। जो स्पेसिफाइड एक्शन के अनुक्रम, अनुक्रम मतलब सीक्वेंस में किस प्रकार वो काम करेंगे उसको स्टेप बाय स्टेप वो लिख लेते हैं। ठीक है, सीक्वेंस का संचालन करने पे आधारित बेस्ड है। कंप्यूटर प्रोग्राम को विस्तृत Algorithm के रूप में प्रदर्शित किया जा सकता है। जो कंप्यूटर का प्रोग्राम होता है एक्चुअल में वो Algorithm का ही एक रूप होता है, यानी प्रोग्रामर ने पहले Algorithm बना लिया और उसी को कोड में कन्वर्ट कर लिया। ठीक, तो जैसे गणित एवं कंप्यूटर विज्ञान में Algorithm का अर्थ एक छोटी प्रक्रिया, स्मॉल प्रोसेस है। बिल्कुल सही, हम एक बड़ी प्रक्रिया करने जा रहे हैं तो उस बड़ी प्रक्रिया से पहले हम कोई छोटी सी प्रक्रिया करते हैं, that is the algorithm. तो जो एक आवर्तक समस्या यानी रिकरेंट प्रॉब्लम को हल करता है। यानी आप समझें कि Algorithm क्या है, Algorithm एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक तरीका है। आइए हम इसे और डिटेल में समझते हैं। ठीक है, तो Algorithm बताएं, संरचनाओं के आधार पर Algorithm को तीन भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। अगर ये हम Algorithm को डिवाइड करें तो हम Algorithm को तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं। वो भाग कौन कौन से हैं? पहला है एक सीक्वेंस Algorithm. सीक्वेंस Algorithm का मतलब हम सीक्वेंस में चीजों को लिखेंगे। ठीक, आगे बात करते हैं ब्रांचिंग Algorithm. ब्रांचिंग Algorithm का मतलब हम प्रॉब्लम को ब्रांच वाइज कैटेगराइज कर लेंगे। तीसरा है लूप Algorithm. लूप का मतलब होता है कि जब हम कोई एक ही स्टेटमेंट को बार बार प्रिंट कराना चाहते हैं उसे बोलते हैं लूप। यानी कोई ऐसी प्रक्रिया या जो पूरे प्रोसेस में कई बार होगी तो उसे हम लूप Algorithm की मदद से समझेंगे। ठीक, तो पहला हम देखते हैं सीक्वेंस Algorithm या अनुक्रम Algorithm. नाम ही आपको बता रहा है कि सीक्वेंस Algorithm मतलब प्रॉब्लम या समस्या को हम सीक्वेंस वाइज सॉल्व करेंगे। देखते हैं क्या है। तो इस प्रकार के Algorithm को चरण यानी स्टेप्स की एक श्रृंखला सीरीज के साथ चित्रित अर्थात प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, यानी जो भी प्रॉब्लम है उसको प्रॉब्लम को स्टेप बाय स्टेप हम करते हैं।
प्रत्येक चरण सीरीज को एक के बाद एक निष्पादित एग्जीक्यूट किया जाता है। पहले तो स्टेप बाय स्टेप करते हैं कि क्या हमें करना होगा और फिर हम उसके एग्जीक्यूट करने की बात करते हैं कि जो प्रॉब्लम को हमने सॉल्व करने का तरीका सोचा था उसको हम किस प्रकार एग्जीक्यूट करेंगे। तो पहला हो गया सीक्वेंस। दूसरा है ब्रांचिंग Algorithm. तो जैसा नाम ही बता रहा है, ब्रांचिंग मतलब इसे ब्रांच बनाया जाएगा। तो किस प्रकार के ब्रांच बनाए जाएंगे? तो इस प्रकार के Algorithm को यदि if then, यानी पहले तो हमने कहा कि इस तरह की समस्याओं को सॉल्व करेंगे, लेकिन जरूरी नहीं कि जैसा जैसा आपने कहा वैसे वैसी प्रॉब्लम होती हो। कभी कभी प्रॉब्लम में if then की बात आती है। तो जैसे कहा कि इफ, यानी हमने कहा कि हम ये पहले तो बात करते हैं सीक्वेंस की, सीक्वेंस फॉलो होगा, लेकिन if then का मतलब क्या है? If then का मतलब है कि जब अगर ये प्रॉब्लम आएगी तभी हम ये स्टेप फॉलो करेंगे, अगर वो प्रॉब्लम नहीं आई तो हम स्टेप फॉलो नहीं करेंगे। तो द्वारा प्रदर्शित रिप्रेजेंट किया जाता है। इसमें यदि स्थित कंडीशन सत्य है, बात समझिएगा, यानी जब अगर स्टेटमेंट ट्रू होगा तब तो हमें आउटपुट मिलेगा, और अगर वो स्टेटमेंट ट्रू नहीं हुआ, हाँ जैसे हमने कहा कि यदि आपको यदि a is greater than b, suppose that हम मान लेते हैं कि दो वेरिएबल लिया a और b, तो हमने कहा यदि a b से बड़ा है तब प्रिंट क्या हो, तब प्रिंट होगा a is greater than. लेकिन अगर a b से बड़ा नहीं है तो तब क्या प्रिंट होगा कि b is greater than. तो यानी यानी ये क्या है, यानी ये कोई सीक्वेंस में चलने वाली चीज नहीं है। इसमें क्या होगा, यानी जब कंडीशन ट्रू होगी तो कोई दूसरा एक्शन होगा और कंडीशन फॉल्स होगी तो कोई दूसरा एक्शन होगा। ठीक है, तो गलत है, फॉल्स है तो आउटपुट b प्राप्त होता है। वही बात हम यहां समझा रहे हैं। तो यह Algorithm चयन यानी सिलेक्शन टाइप के रूप में भी जाना जाता है। पहला वाला तो सीक्वेंस था कि सिलेक्शन वाइज था कि सीक्वेंस वाइज लिखते जाएंगे उस तरह परफॉर्म हो जाएगा। दूसरा इसमें ऐसा नहीं कि सीक्वेंस वाइज परफॉर्म होगा, इसमें ऐसा होगा कि जब अगर कंडीशन ट्रू होगी तो कुछ स्टेटमेंट दूसरा रन करेगा और स्टेटमेंट फॉल्स होगी तो स्टेटमेंट दूसरा रन करेगा। ठीक है, तो हमने अभी तक दो Algorithm देखा, एक सीक्वेंस, दूसरा ब्रांचिंग। तीसरे की बात करते हैं लूप। लूप का अगर हम बात करें, लूप का मतलब ही होता है कई बार, कहते हैं लूप में कोई चीज फंस गई तो लूप का मतलब कई बार, कंटिन्यूअस। तो इस प्रकार के Algorithm प्रोसेस को एक निश्चित स्थिति कंडीशन के अंतर्गत बार बार एग्जीक्यूट किया जाता है। लूप मतलब बार बार, यानी कोई कंडीशन है उसको बार बार जब हम एग्जीक्यूट करते हैं तो इस प्रकार बोलते हैं लूप। जैसे फॉर अथवा वाइल द्वारा प्रदर्शित या रिप्रेजेंट किया जाता है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में फॉर लूप इस्तेमाल करते हैं, वाइल लूप इस्तेमाल करते हैं। वो जब प्रोग्रामिंग की हम बात करेंगे तो डिटेल में उसको बताएंगे।
इस Algorithm को पुनरावृत्ति प्रकार, रिपीटेशन के प्रकार या के रूप में भी जाना जाता है। क्योंकि एक ही स्टेटमेंट बार बार हो रहा है तो इसलिए हम इसे पुनरावृत्ति प्रकार यानी रिपीटेशन टाइप के रूप में भी जानते हैं। तो हम समझते हैं, तीन पढ़ा। पहला सीक्वेंस, सीक्वेंस में क्या था कि उसमें कुछ नहीं, उसमें स्टेप बाय स्टेप परफॉर्म होगा। दूसरा हमने पढ़ा ब्रांचिंग, ब्रांचिंग का मतलब सिलेक्शन, यानी जब स्टेटमेंट सही होगा तो दूसरा स्टेटमेंट, और अगर फॉल्स हुआ तो दूसरा स्टेटमेंट। तीसरा हमने लूप Algorithm पढ़ा। लूप Algorithm में क्या देखा, कोई एक ही कार्य को हमें बार बार रिपीट करना होगा तब हम वहां पे लूप Algorithm का प्रयोग करते हैं। ठीक है, आगे हम समझते हैं, अगर हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के सभी क्षेत्रों एरिया में Algorithm व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है, बिल्कुल करते हैं। किस लिए करते हैं कि भाई कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है, उसको सॉल्व करने के लिए हमें अच्छे से समझना होगा प्रॉब्लम को, और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें स्टेप्स को भी फॉलो करना होगा। ठीक है, उदाहरण के लिए एक खोज इंजन यानी सर्च इंजन Algorithm से इनपुट के रूप में कीवर्ड लेता है। जैसे कि गूगल सर्च इंजन है, आप कोई चीज़ लिखते हैं, आप कोई मूवी का नाम लिखते हैं, वो पूरा सर्च करके दे देता है। तो इसका Algorithm किस प्रकार बनाया गया कि गूगल को जब भी कोई कीवर्ड दिया, आपने सपोज लिखा कि यूपीटेक, या आपने लिखा कि आपने घटना चक्र, यानी कोई भी कोई भी कीवर्ड आपने इस्तेमाल किया, तो जो पर्टिकुलर कीवर्ड आपने इस्तेमाल किया, तो जैसे ही आपने कीवर्ड इस्तेमाल किया तो वो उस कीवर्ड से मिलता जुलता जहां पर भी कोई भी वर्ड होगा वो पूरे के पूरे शो कर देगा। ठीक है, तो वेब पेज से संबंधित डेटाबेस को खोजता है, यानी उस पर्टिकुलर की संबंधित डेटाबेस को खोजता है, सर्च करता है और आपको क्या देता है, परिणाम आपके सामने उपस्थित करता है कि ये आपका परिणाम है। आगे और समझते हैं इंक्रिप्शन। इंक्रिप्शन की अगर हम बात करें, एक इंक्रिप्शन Algorithm दस्तावेजों को को संरक्षित सेव करने के लिए निर्दिष्ट कार्य यानी स्पेसिफाइड वर्क। सपोज that हम बोलते हैं इंक्रिप्शन, इंक्रिप्शन एक तरह से सिक्योरिटी है। आपकी कोई इंफॉर्मेशन है उसको इस प्रकार से इंक्रिप्ट कर दिया जाए कि हैकर या क्रैकर उसको उसके डेटा को आप प्राप्त भी करते हैं तो भी उसमें किसी प्रकार के छेड़छाड़ न कर सके। तो के अनुसार बदलता है। उदाहरण के लिए स्वयं अमेरिकी रक्षा विभाग डिफेंस के data encryption standard D E S है, मतलब अमेरिका ने खुद एक स्टैंडर्ड बना रखा है जिसका नाम है D E S. D E S का मतलब है डेटा इंक्रिप्शन स्टैंडर्ड। जैसी एक गुप्त कुंजी Algorithm दस्तावेज डेटा को इनक्रिप्ट एवं डिक्रिप्ट करने के लिए एक ही कुंजी का प्रयोग करती है, यानी एक मेथड है, उस मेथड के द्वारा उसे इनक्रिप्ट भी करती है और उसी मेथड के द्वारा उसे डिक्रिप्ट भी करती है।